प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा सात की विज्ञान की वर्कशीट नंबर पैंतीस करेंगे। पादपों में पोषण, मृतजीवी एवं मृदा में पोषकों की पुनःपूर्ति। निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में सही विकल्प का चयन कीजिए। तो देखिए बच्चों, सही विकल्प का चयन करेंगे। वे पादप जो गले सड़े और मृत पदार्थों से अपना पोषण प्राप्त करते हैं मृतजीवी कहलाते हैं। क्या आएगा इसमें? मृतजीवी। दूसरा क्वेश्चन देखिए, वे जीव जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन को विलेय अथवा घुलनशील पदार्थों में परिवर्तित कर देते हैं, राइजोबियम आ जाएगा। क्या आ जाएगा? राइजोबियम। ये फलीदार पौधों की जड़ों में पाए जाते हैं। मिलान करें, देखिए कॉलम ए का कॉलम बी से मिलान करेंगे। मशरूम क्या आ जाएगा? मृतजीवी, लाइकेन शैवाल और कवक। और दाल जो होती है बच्चों, पादप पोषक नाइट्रोजन, और यह आ जाएगा दाल, नीचे आ जाएगा दाल जो होती है फलीदार पादप होते हैं। सहजीवी संबंध जो होता है वो ए जो जीव एक साथ रहते हैं, आवास और पोषक एक दूसरे से साझा करते हैं। पादप पोषक नाइट्रोजन और लाइकेन ऊपर वाले से, ऊपर वाला इस मृतजीवी से। तो इस तरह से मिलान कर सकते हैं आप। फिर देखिए बच्चों, अनुच्छेद पढ़ने के पश्चात दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। कुछ जीव एक दूसरे के साथ रहते हैं और अप, अपने आवास और पोषक तत्वों की साझेदारी करते हैं, इसे सहजीवी संबंध कहते हैं। उदाहरण के लिए कुछ कवक वृक्षों अथवा पेड़ों के जड़ों में रहते हैं। वृक्ष कवकों को पोषण प्रदान करते हैं, बदले में उन्हें जल और पोषकों के अवशोषण में सहायता मिलती है। वृक्ष के लिए इस संबंध का विशेष महत्व है। वृक्ष के लिए इस संबंध का विशेष महत्व। सहजीवी संबंध में रहने वाले जीव किस प्रकार एक दूसरे को से लाभान्वित होते हैं। तो बच्चों इसमें सारा आप ये लिख देंगे जितना इसमें दिया हुआ ऊपर, ये वाला इसका सारा आंसर है, तो ये इसमें आ जाएगा। उसके बाद देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर पाँच है, उचित विकल्प का चयन कर रिक्त स्थान भरें। कवक के बीजाणु खालिस्तान जैव पदार्थ पर अंकुरित होकर नए कवक को जन्म देते हैं। नम और उष्ण, इसमें आ जाएगा नम और उष्ण। तो बच्चों ये थी आपकी साइंस की वर्कशीट। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।